Everyone, welcome back to CRACK CA EXAMS. मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने जा रहा हूँ, शायद आपको दिख नहीं रहा होगा, विजिबल नहीं होगा, लेकिन मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने जा रहा हूँ। जो भी दिसंबर का एग्जाम्स दिया गया था IDT CA final indirect tax, जो कि पेपर बहुत ईजी आया था, उसको लेकर के यहाँ पे एक मैं कुछ एमसीक्यू आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। क्या करने जा रहा हूँ? एमसीक्यू डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो वन बाय वन करके हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, जिसमें कुछ तीन से चार एमसीक्यूज हैं जो कि कवर नहीं हो पाए हैं, बाकी सारे एमसीक्यूज कवर हैं। तो मैं वन बाय वन करके उसका आंसर बता देता हूँ, आप मैच कर सकते हैं, आपको याद भी आ जाएगा आपने क्या चीज़ लगाई होगी। तो होप आपको ये बहुत हेल्प करेगी वीडियोस तो देखने। सबसे पहला एमसीक्यू था इसमें सेक्शन 85। सेक्शन 85 जो कि हमारा liability to pay certain cases का एक चैप्टर है CA Final IDT के अंदर, जिसमें कहा गया था कि एक बिजनेस ट्रांसफ़र कर रहा है दूसरे बिजनेस, दूसरे बंदे को एक बिजनेस ट्रांसफ़र किया गया था, तो उसमें भी कहा गया था कि ट्रांसफ़र से पहले लाइबिलिटी डिटरमाइन की गई हो। सेक्शन 85 इस बात को बोलता है, चाहे आपकी लाइबिलिटी पहले ट्रांसफ़र की गई हो, चाहे वो आपकी लाइबिलिटी ट्रांसफ़र करने के बाद डिटरमाइन की गई हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सेक्शन 85 में आंसर था बोथ जॉइंटली एंड सेवरली। बहुत ईजी क्वेश्चन था, जॉइंटली एंड सेवरली लायबल रहेंगे दोनों पर्सन। दूसरा क्वेश्चन था ई वे बिल को लेकर के। ई वे बिल का कंटेस्ट यहाँ पे ये था कि उसमें आपको taxable supply as well as exempt supply का दिया हुआ था। आपको एमसीक्यू जो दिया गया था वो दिया गया था taxable supply as well as exempt supply. तो हमें पता है कि ई वे बिल एग्जेम्प्ट सप्लाई को कवर नहीं करता, तो एग्जेम्प्ट सप्लाई को वहाँ से हटाना था, और जो भी टैक्सेबल सप्लाई थी 48,000 की फिगर थी, उसमें जीएसटी आपको जोड़ना था और उसकी वैल्यू आपकी आ जाती, यानी कि 48,000 की taxable supply as well as plus GST और इंक्लूड करके आपको आंसर मिल जाता। एग्जेम्प्ट सप्लाई को इग्नोर करना था। तीसरा एमसीक्यू था taxes not to be subsumed. जो taxes not to be subsumed थे, मतलब उसमें क्वेश्चन दिया था कि कौन से टैक्स सबस्यूम नहीं हो पाया, तो उसका मोस्ट ऑथेंटिकेट आंसर जो था, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर वो था उसका, that is professional tax of the local authority, professional tax of local authority. चौथा एमसीक्यू था एससीएन शो कॉज नोटिस पे 2 इयर्स एंड 9 मंथ, यानी कि आपका यहाँ पे दिया गया था कि सेक्शन 473 के कंटेक्स्ट में जो अदर देन फ्रॉड का केस होता है उसमें शो कॉज नोटिस का आंसर था 2 इयर्स 9 मंथ। बहुत इजी क्वेश्चन था ये भी। पांचवा एमसीक्यू था ई कॉमर्स। अगर ई कॉमर्स फेल हो जाता है डिडक्ट करने में टीडीएस, राइट, टीडीएस को डिडक्ट करने में अगर फेल हो जाता है तो उस केस में उसको पेनल्टी लगती है सेक्शन 122 सब सेक्शन 1 के अंदर। इसका आंसर उसमें शायद दिया गया था कि ई कॉमर्स फेल हुई थी डिडक्ट करने में TDS, that is sorry TCS, that is 9000। तो 9000 अगर फेल हुई है तो 10,000 रुपये की पेनल्टी उसको लग जाएगी 122 subsection 1, that is amount involved in the dispute as well as और 10,000 rupees whichever is higher. छठा एमसीक्यू था रिफंड की। यहाँ पे इन्होंने पूछा था कि अगर रिफंड को आपको कितने टाइम, कितने डेज में अगर आपको रिफंड नहीं मिले, यानी कि सिक्सटी फर्स्ट डे से आपको क्या मिल जाना शुरू हो जाता है, रिफंड मिलना चालू शुरू हो जाता है। यानी कि उसमें क्वेश्चन ये पूछा था कि कितने डेज में अगर आपको रिफंड नहीं मिलेगा तो आपको इंटरेस्ट एंटाइटल हो जाओगे आप इंटरेस्ट के लिए, तो सिक्सटी फर्स्ट डे, यानी कि उसका आंसर था सिक्सटी फर्स्ट डे।
सेवन्थ एमसीक्यू था रिटर्न, यानी कि लेट फीस के कंटेक्स्ट में। लेट फीस मतलब वहाँ पे बताया गया था कि अगर रिटर्न्स जो कि आपकी फाइनल रिटर्न्स के बारे में बात गई थी कि फाइनल रिटर्न अगर रिटर्न फाइल नहीं हुई है, फाइनल रिटर्न अगर फाइल नहीं हुई है तो उस केस में आपको कितना अमाउंट का पेनल्टी लगेगा। तो जैसा आप जानते हैं हमेशा सेक्शन 122 सबसेक्शन 1 जो हमारा पेनल्टी का चैप्टर है उसमें रिटर्न से रिलेटेड प्रोविजंस कवर नहीं है, लेकिन क्योंकि उसकी लेट फीस सेक्शन 47 में लगती है तो 47 के अंदर आपको बताया जा रहा है कि सौ सौ रुपये C G S T act as well as S G S T act के अंदर सौ सौ रुपये आपको फीस लगाया जाता है, C G S T as well as S G S T. तो वहाँ पे आपको आंसर दिया होता है थर्टी डेज तक डिले रहा था, तो सौ रुपये सी जी एस टी, सौ रुपये एस जी एस टी, तो दो सौ रुपये बढ़ गया पर डे का, और तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः हज़ार इसका आंसर था। ये था सेवन्थ एमसीक्यू। आठवां एमसीक्यू था प्री डिपॉजिट्स को लेकर के कि यहाँ पे क्वेश्चन बहुत अच्छा खासा प्री डिपॉजिट पे यहाँ पे डिजाइन हुआ था, जिसने अच्छा खासा पढ़ के गया होगा वो आंसर करके आया होगा। प्री डिपॉजिट्स में ये था कि यहाँ पे तीन लाख बीस हज़ार रुपये तो उसने क्या किया था एज ए टैक्स और इंटरेस्ट उसने एडमिट किया था, तो आपको निकालना था इसका डिस्प्यूटेड अमाउंट, कितना अमाउंट अभी डिस्प्यूट में चल रहा है, तो उसका जितना भी डिस्प्यूट आता उस डिस्प्यूट का टेन परसेंट, उस डिस्प्यूट का ten percent only tax amount का लेना था, ओनली टैक्स अमाउंट का टेन परसेंट लेते और जितना एडमिट किया था उसको आप ऐड कर देते तो आपका प्री डिपॉजिट आ जाता। तो इसका आंसर था एग्जैक्टली थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड, जिसने लिखा होगा थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड इसका आंसर है। इसके बाद था इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोड कौन इशू करता है, जैसा कि आप जानते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोड डीजीएफटी इशू करती है, that is director general for foreign trade, ये आपकी अथॉरिटी है जो कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड इशू करती है। मिनिमम वैल्यू पूछा गया था एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम के अंदर, जैसा कि एफटीपी में जानते हो आप, डबल ए आर स्कीम के अंदर आपको क्या होता है, मिनिमम वैल्यू एडिशन होता है फिफ्टीन परसेंट, आपको मिनिमम वैल्यू एडिशन फिफ्टीन परसेंट add करना, मतलब उसका आंसर था फिफ्टीन परसेंट आपको मिनिमम वैल्यू एडिशन करना था। अगला क्वेश्चन था इसमें ईपीसीजी को लेकर के कि ईपीसीजी स्कीम के अंदर export promotion capital goods scheme के अंदर अगर हम ऑथराइजेशन करते हैं तो वो कितने दिन तक वैलिड रहती है, तो उसका आंसर था प्रॉपर एटीन मंथ्स, अट्ठारह महीने तक वो ऑथराइजेशन से वैलिड रहती है। अगला क्वेश्चन था एडवांस के केस में अगर आपको कोई पैसा एडवांस मिल जाता है और आप अनेबल है डिटरमाइन करने में उसकी nature of supply as well as as well as उसका रेट ऑफ जीएसटी, तो उसका आंसर सिंपल था नेचर ऑफ सप्लाई के लिए inter state as well as rate of GST हो जाता आईजीएसटी एटीन परसेंट। अगला एमसीक्यू यहाँ पे आ जाता है, थर्टींथ एमसीक्यू है ये, उसमें क्वेश्चन पूछा था कि आपका इंपोर्ट के केस में अगर हम इंपोर्ट का केस पकड़ें तो उसमें कौन सा डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा, यानी कि कौन सा डॉक्यूमेंट रेलेवेंट नहीं है, तो उसका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर था शिपिंग बिल। तो शिपिंग बिल आपका इंपोर्ट के केस में नहीं लगता है, जहाँ पे आपको कुछ पैकेजिंग कम डिटेल्स वगैरह ऐसा कुछ दिया था तो आपको शिपिंग बिल वहाँ पे लगाना था आंसर। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स के कंटेक्स्ट में अगर आप देखें तो उसमें क्वेश्चन ये भी पूछा था कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को कितने न्यूटिकल माइल्स तक मेजर किया जा सकता है, तो हमने बताया था ट्वेल्व न्यूटिकल माइल्स तक फ्रॉम द बेस लाइन आपका बन जाता है, twelve nautical mile from the base line आपका बन जाता है इंडिया का territorial waters as well as वहाँ से अगर हम वन एट्टी एट किलोमीटर्स को एक्सटेंड कर दें, वन एट्टी एट न्यूटिकल माइल्स तक अगर हम एक्सटेंड कर दें तो दो सौ न्यूटिकल माइल्स तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स बन जाता है।
इसके बाद एक कुछ केस स्टडी थी, छः, छः केस स्टडी थी, उसका एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल आप एग्जैक्ट ले सकते हैं, बाकी मुझे केस स्टडी नहीं पता है। पहला केस स्टडी का ऐसा कुछ क्वेश्चन था कि जिसने उसमें कुछ ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ देने के लिए कुछ एक ऑडिटोरियम बुक किया गया था और वहाँ पे प्रोफेशनल्स फैकल्टीज़ को भी हायर किया गया था और वहाँ पे कुछ थर्ड ट्वेंटी थर्टी स्टूडेंट्स इन्होंने कुछ कॉलेजेस के वहाँ पर पार्टिसिपेट्स कर रहे थे, पार्टिसिपेंट्स। तो कुछ ऐसा क्वेश्चन था वहाँ पे, आप आंसर लगा लीजिए इसका। एक पहला क्वेश्चन का आंसर था आईजीएसटी के अंदर दो लाख सत्तर हज़ार रुपये की लाइबिलिटीज़ की बनेगी। बाकी मेरे पास एमसीक्यू जितने थे वो मैंने आपको कवर कर दिए हैं। होप आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रही होगी और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आपकी ये जर्नी मई 2022 की एग्जाम्स की, right. So thank thanks a lot and thanks for watching this video and God bless to all of you.